Hello everyone, welcome to online academy. आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं RO ARO 2016 mains का जो पेपर हुआ है 22 अक्टूबर को, उसका जो जीएस का पेपर है उसके बारे में देखेंगे। फटाफट उसके आंसर को देखते जाएंगे, जहां ज़रूरत पड़ेगी उसको एक्सप्लेन भी करेंगे। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक भी कीजिए। चलिए आइए देखते हैं। तो पहले क्वेश्चन का आंसर जो है वो कोचिन होगा, आंसर बी, क्योंकि ये जो है इसका इसका आंसर बी होगा क्योंकि ये जो सारे पोर्ट हैं। तो पहले क्वेश्चन का जो आंसर है वो बी होगा, कोचिन, क्योंकि ये सारे जो हैं वो पोर्ट हैं तो कोचिन भी इसमें पोर्ट है, बाकी इससे अलग है। दूसरे क्वेश्चन का आंसर जो है वो सी होगा, ये मिला हुआ है इसमें, मिला रखा है हमने। तीसरा क्वेश्चन है, तीसरा क्वेश्चन का आंसर है जो वो ए होगा, क्योंकि ये डी आई डी आई को उल्टा करेंगे तो ये I D बन रहा है, और इधर जो है ए एन सी ई को उल्टा करेंगे, एन सी ई इस साइड में आ रहा है, ठीक है, ये एन सी ई इधर उल्टा करेंगे, डी आई को इधर उल्टा करेंगे तो ये हो जाएगा। और फिर बीच में जो बचता है S T A, S T A को सामने सामने से जब हम मिलाएंगे उसका नेक्स्ट, जैसे कि एस टी ए है तो एस का आगे हो गया टी, टी का यू और ए का बी, ठीक है, इस तरह से इसमें मिला हुआ है तो ये आप देख लेंगे और उसी तरह से इसका आंसर ए हो जाएगा। अब चौथा जो है उसका आंसर फोर्टी टू होगा, आंसर बी है इसका। तो पांचवा क्वेश्चन जो है उसका आंसर होगा मंगलवार। देख लेते हैं इसका थोड़ा व्याख्या भी, जैसे कि ये चूँकि बोल रहा है कि ये जो भाई है वो फाइव सिक्सटी टू डेज़ इतना बड़ा है और उसकी बहन जो है वो पचहत्तर सप्ताह बड़ी है। तो देखिए पचहत्तर सप्ताह बड़ी है तो इसका मतलब एक साल से ज़्यादा है, एक साल में एक दिन एक्स्ट्रा हो जाते हैं। और फिर उसके बाद जैसे वो मंगलवार को हुई थी तो बुधवार तो वैसे ही हो गया, ठीक है। और फिर उसके बाद एक दिन एक्स्ट्रा जो जोड़ते हैं वो बुधवार मतलब बृहस्पतिवार को उसका भाई हुआ होगा, ठीक है। और जब हम ये पाँच सौ बासठ दिन में जब हम सात से डिवाइड करेंगे तो इसमें दो दिन एक्स्ट्रा आते हैं, ठीक है। तो दो दिन एक्स्ट्रा आएंगे तो इसका मतलब शुक्रवार और शनिवार ये दो दिन तो ऐसे निकल गए, इसका मतलब है कि वो पैदा बृहस्पतिवार को हुआ है, ठीक है। ये सिक्स के क्वेश्चन का आंसर हमको नहीं मिल पाया है, अगर आपको मिलता है तो कमेंट कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि क्या होगा इसका आंसर। सातवां जो क्वेश्चन है उसका आंसर ए होगा। देखिए इसमें ये तीन स्टेप में करना पड़ेगा, जैसे चार अट्ठारह और सौ एक सौ अस्सी इस तरह से करके है। तो हम पहले इसके इसके बीच का डिफरेंस देखेंगे, ठीक है, जो आता है, फिर मान लो ए बी सी डी कुछ भी आता है तो फिर इनके इनके बीच का अंतर देखेंगे। तो हम देखेंगे सोलह बाईस और इस तरह से जो है अट्ठाईस ऐसे ऐसे आएगा, एक छः छः का डिफरेंस नज़र आता जाएगा, ठीक है।
तो उससे ये इसका आंसर आ जाएगा सातवां का। आठवां क्वेश्चन देखते हैं। आठवां क्वेश्चन का आंसर ये तीनों जो संधियां हैं तीनों संधियों से निकल चुका है यूएस, इसका आंसर ए होगा, एक दो तीन तीनों सही है। नाइन्थ क्वेश्चन है जो शेखर कपूर को बनाया गया है इसमें भारतीय फिल्म एवं टेलीविज़न संस्थान। और दसवां क्वेश्चन है, दसवां क्वेश्चन का आंसर प्रियंका राधाकृष्णन है, आंसर बी, ये न्यूजीलैंड की सर्वप्रथम मंत्री बनी है भारतीय मूल की। ग्यारहवां क्वेश्चन है, उसका आंसर है आपका केरल। केरल अभी फ़िलहाल हर जगह यही मिल रहा है, केरल ही है फलों और सब्जियों में जिसमें समर्थन मूल्य का निर्धारण किया गया है। और बारहवां क्वेश्चन है, उसका आंसर है नासा, सोफिया नाम का जो उसका अंतरिक्ष यान था उस उसी ने पुष्टि की थी। थर्ड थर्टींथ क्वेश्चन है, देखिए अगर आपको क्वेश्चन पढ़ना है तो आप बीच बीच में रुक करके इसको पॉज करके वीडियो को क्वेश्चन पढ़ सकते हैं। हम फटाफट चूँकि अगर पूरा ढंग से पढ़ते जाएंगे तो काफ़ी टाइम लग जाएगा इसमें। तो थर्टीन क्वेश्चन जो है उसका आंसर होगा B, Khelo India youth games, क्योंकि इसमें जो है महाराष्ट्र जीता था, ठीक है, और जो ये है आपका हरियाणा में होगा। नेक्स्ट और फोर्टीन क्वेश्चन है, फोर्टीन क्वेश्चन में ये जो फवाद फवाद चौधरी जो थे पाकिस्तान के, उन्होंने उन्होंने ये दिया था पुलवामा वाले हमले का, एक तरह से उन्होंने अपना समर्थन किया था कि इसमें पाकिस्तानी इन्वॉल्व था, ये न्यूज़ में था काफ़ी, ठीक है। पंद्रहवां क्वेश्चन देखते हैं। पंद्रहवां क्वेश्चन में जो विश्व पर्यटन दिवस है उसका जो थीम है वो यही है, पर्यटन एवं ग्रामीण विकास, टूरिज्म एंड रूरल डेवलपमेंट 2020 वाले का, ठीक है। सिक्सटीन क्वेश्चन है जो जो पांच झीलें हैं यूएस की, उसमें जो है इस्पात और इंजीनियरिंग का ही सब उद्योग सबसे विकसित है। सत्रहवां क्वेश्चन है, उसका जो आंसर है वो रेगुर होगा, क्योंकि काली कपासी मिट्टी को रेगुर ही बोलते हैं, ठीक है। अठारह नंबर का जो क्वेश्चन है वो उसका आंसर भी होगा, मिलाने पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। इसका तो जो है वो भील जो राजस्थान में होगा और गोंड जो है वो छत्तीसगढ़ में होगा। इस तरह से आप इसको मिला लीजिएगा, ठीक है। नाइनटीन्थ क्वेश्चन है, देखिए ये क्वेश्चन मुझे लग रहा है शायद गलत है, ऑप्शन इसका गलत है, क्योंकि इसमें जो है आर्मेनिया ये भी लैंडलॉक है, बोत्सवाना भी लैंडलॉक है और इथियोपिया भी है, तीनों है, ठीक है। तो एक तीन चार ऐसा कोई ऑप्शन है नहीं इसमें, तो इसका ये है। बीसवां जो है वो है वियना, वियना वाला इसमें दे रहा है सुमेलित नहीं है, तो वियना जो है वो वोल्गा नदी पर नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं।
इक्कीसवां जो है वो है आपका, हाँ वियना जो है वो डेन्यूब नदी पे है, ये ध्यान रखिएगा। इक्कीसवां जो है वो उसका आंसर डी होगा, ठीक है। इसमें आप देख सकते हैं झिलमिली जो है वो आपका छत्तीसगढ़ में है और कर्णपुरा जो है वो आपका झारखंड में है। बस इसी को मिला देंगे, उसी से मिल जाएगा। और सुहागपुर जो है आपका ये एमपी में है, ये सब जानते हैं तो आराम से मिल जाएगा ये। बाईस क्वेश्चन है जो बाईस क्वेश्चन का आंसर जो होगा वो सी होगा। इसमें जो है रंजीत घाटी जो है ये आपका सिक्किम में है और जो तंदूर ये काफ़ी फेमस है तंदूर, ये थर्ड तेलंगाना में है ये, ठीक है। तेईसवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तेईसवां का नंबर क्वेश्चन में ये देखिए इसका आंसर केवल दो होगा क्योंकि पहला गलत है। इसमें चार सौ शहरों को बोला गया है जबकि उसमें पाँच सौ से अधिक शहर हो चुके हैं, ठीक है। तो इसलिए सिक्सटी परसेंट नगरीय आबादी भी अमृत योजना में है। और चौबीसवां क्वेश्चन है, चौबीसवां क्वेश्चन का आंसर जो है वो है एमपी, क्योंकि इस समय जो दो हज़ार अठारह उन्नीस में सीमेंट का सर्वाधिक उत्पादन महाराष्ट्र सॉरी मध्य प्रदेश में ही सही हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो है वो क्राकाटोआ, क्राकाटोआ जो है इंडोनेशिया में है, जावा सुमात्रा पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो जैव उर्वरक के रूप में साइनोबैक्टीरिया को यूज़ किया जाता है, ये रिपीटेड क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है। ट्वेंटी सेवन नंबर जो क्वेश्चन है वो है आपका एक भूस्थिर कृत्रिम उपग्रह, इसका जो आवर जो है आवर्त काल जो होता है वो होता है twenty three hours fifty six minute, ये ध्यान रखिएगा ये। तो इसका जो नियरेस्ट आंसर है वो आपका चौबीस चौबीस घंटा होगा। अट्ठाईस नंबर जो क्वेश्चन है उस वो भी रिपीटेड है, इसका जो आंसर होगा वो बी है। इसका जो मैच मैचिंग कराएंगे सबको पता है सिरका में एसिटिक एसिड ही होता है, तो आप इसको अगर एक भी मिला देंगे तो इसका आंसर मिल जाएगा आपको। ट्वेंटी नाइन पे देखते हैं, ट्वेंटी नाइन का जो आंसर है वो होगा सी, तीन एक दो चार, इसको भी मिला लीजिएगा। थर्टी नंबर क्वेश्चन देखते हैं, थर्टी नंबर में पारिस्थितिकी के विविध अवयव आपस में एक दूसरे पर निर्भर नहीं है, जबकि ये यही गलत है, इसमें सब निर्भर होते हैं। नेक्स्ट देखते हैं थर्टी वन, थर्टी वन का केवल एक सही है क्योंकि दो में जो है वो हाइड्रोजन बम जो है वो फ्यूज़न पे होता है, ना कि फ्यूज़न पे होता है, ठीक है। विखंडन, इसमें नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत फ्यूज़न जो होता है उसके आधार पर होता है। इसमें देखिए इंग्लिश में लिखा है ये फ्यूज़न, ठीक है, फ्यूज़न होना चाहिए।
नेक्स्ट देखते हैं, थर्टी टू, थर्टी टू का जो होगा वो डी होगा, क्योंकि मानव शरीर अपने लिए सभी विटामिनों का संश्लेषण कर लेता है, ये गलत है, ठीक है। तैंतीसवां नंबर है जो उसका आंसर है नरसिंह वर्मन, आंसर बी होगा इसका। चौंतीसवां नंबर है जो इसका आंसर मुझे मिला नहीं, कई जगह मैंने ढूंढने की कोशिश की। निम्नलिखित में से किस राजा ने अपने मंत्रियों को पशुओं पर क्रूरता पर प्रतिबंध लगाने के लिए काशी क्षेत्र भेजा था? तो ये मुझे मिला नहीं कहीं, अगर आपको मिले तो कमेंट में ज़रूर बताइए। थर्टी फिफ्थ का आंसर जो है वो ए है, क्योंकि ए और बी दोनों सही हैं और व्याख्या भी कर रहा है इसका। थर्टी सिक्स में का आंसर देखिए बहुत सही सही तो नहीं मिला, नियरेस्ट आंसर हमको इसका डी ही लग रहा है, एकदम सही सही इसका आंसर मुझे विकिपीडिया पे भी नहीं दिखा और कहीं बुक में भी मुझे नहीं समझ में आया, बुक में भी नहीं दिखा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं छत्रपति शिवाजी से संबंधित, इसका जो आंसर है वो डी है, ठीक है। इसमें देख लीजिए चाकन, जो चाकन वाला है वो सोलह सौ साठ था, ठीक है, और ये सिक्सटीन फिफ्टी नाइन था अफजल खां वाला सिक्सटीन फिफ्टी नाइन, और सूरत वाला जो था वो सोलह सौ चौंसठ था, ठीक है। तो इससे आपका ये मैचिंग हो जाएगा। हल्दी घाटी में जो है वो राजपूत सेना का जो सेनापति था वो हकीम खान सूर था। थर्टी नाइन्थ, थर्टी नाइन्थ में जो ये इसका आंसर गोपीनाथ साहा है, जिसने चार्ल्स टेगार्ट की हत्या का प्रयास किया था। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन जो है वो कई बार रिपीटेड क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है। तेभागा आंदोलन जो है nineteen forty six to nineteen forty seven था। मोपला सबको पता होता है, लगभग हर बार क्वेश्चन में आ जाता है, रिपीटेड है ये नाइनटीन ट्वेंटी वन, ठीक है। तो इस तरह से आप मिला लीजिएगा। नेक्स्ट देखते हैं फोर्टी वन, फोर्टी वन इसका जो आंसर है वो होगा सी, ए सत्य है, आर गलत है। देखिए मराठा के पहले शासक थे जिनके पास एकीकृत भारतीय राष्ट्र की संकल्पना थी, ये मुझे गलत लग रहा है, ये उनके पास ऐसा कुछ नहीं था, वो सिर्फ अपने साम्राज्य के लिए लड़ते थे, राष्ट्र की संकल्पना तो बहुत बाद में उभर करके आई है राष्ट्रवाद की, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है आपका गोपाल कृष्ण, ये बी वाला है जो सुमेलित नहीं है बोल रहा है, ठीक है, ये बी है सत्याग्रह, ये गांधी जी ने लिखा था जब वो अफ्रीका में थे। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है आपका टू फोर्टी वन, आंसर बी इसका सही है, उच्च न्यायालय का प्रावधान किया गया है इसमें केंद्र शासित प्रदेशों के लिए। फोर्टी फोर का जो आंसर है वो होगा ए, राज्यसभा का विघटन नहीं होता है और एक तिहाई सदस्य हर दूसरे साल निवृत्त हो जाते हैं, ये भी सही है। फोर्टी फिफ्थ जो है वो उसका आंसर देखिए, वैसे तो इसका जो संसद लिख रहा है संसद से पारित, ठीक है, संसद से पारित तो पारित शब्द का इस्तेमाल किया है तो ग्यारह दिसंबर ही इसका आंसर सही है।
बाकी राष्ट्रपति ने बाद में साइन किया था बारह को। तो पारित की बात अगर कर रहा है तो ग्यारह दिसंबर ही सही होना चाहिए इसका, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स का आंसर ए होगा जब आप मिलाएंगे इसको, तो जो कि अभी बहुत चर्चा में रहा है वो एक सौ तीनवां संविधान संशोधन जो कि आर्टिकल फिफ्टीन में ऐड हुआ है, ठीक है, उसमें परिवर्तन किया गया आर्टिकल फिफ्टीन में। तो नेक्स्ट देखते हैं आर्टिकल फिफ्टीन सिक्सटीन। नेक्स्ट है इसका जो है वो आपका भारतीय अर्थव्यवस्था में वस्तु एवं सेवा कर का संग्रहण। ये देखिए इसका जो एग्जैक्ट आंसर है वो है आपका one zero five one five five crore, ठीक है। तो आप ये सब डाटा भी अब रटना पड़ेगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट जो है उसका आंसर जो होगा वो डी होगा, कौन सा कथन सत्य है, ठीक है। ये पूरा पढ़ लीजिएगा, ये आपको एक इकोनॉमिक सर्वे में मिल जाएगा। नेक्स्ट जो है वो है फोर्टी नाइन का, इसमें तीनों सही है। ये जो मुद्दा अभी छाया हुआ था, जो कई टेलीकॉम कंपनियां थी उनके पर्सपेक्टिव में अभी सुप्रीम कोर्ट ने जो डिसीजन दिया है ए जी आर वाला, ठीक है, एडजस्टेड ग्रॉस रेवेन्यू, तो उससे संबंधित है ये। फिफ्टी नंबर क्वेश्चन जो है वो उसका आंसर जो होगा वो डी होगा, यू एन डी पी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं इक्यावनवा का आंसर जो होगा वो सी होगा, नीलम, क्योंकि नीलम जो है वो मैंगो की है, आम की प्रजाति है, ठीक है। और फिफ्टी टू जो है उसका ये सारा सही है, उपयुक्त सभी फसल चक्र का उपयोग महत्व जो है तीनों सबके लिए है। तिरपन जो है उसका आंसर सिडबी का मुख्यालय लखनऊ में है। फिफ्टी फोर का जो आंसर है वो उद्योग बंधु है, उद्योग बंधु ही उत्तर प्रदेश में उद्यमियों को बढ़ावा दे रहा है। पचपनवा जो है वो मौद्रिक नीति, देखिए मौद्रिक ये जो है ये इसमें मुझे लग रहा है कई सारे आंसर हो सकते हैं सही, ज़्यादा जो सटीक लग रहा था वो डी ही है। ये राजनीति राजकोषीय नीति का एक तरह से पूरक भी है ये, और मंदी के दौरान प्रभावी भी काफ़ी होता है, और प्रभावी मांग को नियंत्रित करने हेतु प्रत्यक्ष उपाय, ज़्यादा सटीक डी लग रहा है, वैसे बी सी डी भी लगभग बी सी भी लगभग सही है। फिफ्टी सिक्स का जो आंसर होगा वो एटीन एटीन सेवेंटी फाइव है, ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना अलीगढ़ में, ये अलीगढ़ इस पर प्रिंटिंग मिस्टेक है, ठीक है। फिफ्टी सेवन इसका आंसर जो है, देखिए इसका भी सटीक आंसर ये है कि ठुमरी की उत्पत्ति आपको कहीं मतलब मैंने देखने की कोशिश किया कहीं मिला नहीं है, पर ये नवाब वाजिद अली शाह जो लखनऊ में जो थे तो वहीं से माना जाता है कि काफ़ी प्रश्रय दिया था, तो वहीं से हम मान सकते हैं, तो दोनों सही है इसका, ठीक है। फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी एट में जो है उसका आंसर बहु बेगम का मकबरा फैजाबाद में है। फिफ्टी नाइन जो है उसका आंसर प्रयागराज से हल्दिया तक, ये राष्ट्रीय मार्ग, राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया है। सिक्सटी का जो आंसर है वो होगा ट्वेंटी टू, आप सॉल्व कर लीजिएगा इसको, इसमें सीधा सीधा आंसर है इसका। सिक्सटी वन का जो आंसर है, देखिए हमको एक बहुत ज़्यादा कंफर्म नहीं है इसमें, क्योंकि कई सारे हार्मोन हैं जो कि एक दूसरे से मिल रहे हैं, तो एक ही हार्मोन इसमें कोशिका वृद्धि भी करा रहा है, शिखर प्रधानता भी दिखा रहा है, एपिकल डोमिनेंस भी है, तो मैं इसमें कंफ्यूज हूँ, इसलिए मैं इसको मैंने टच नहीं किया, नहीं समझ में आ रहा, ठीक है। आपको अगर कंफर्म पता हो तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। सिक्सटी टू ये है संपत पाल, ये काफ़ी फेमस हर लगभग कई जगह आ चुका है, गुलाबी गैंग, संपत पाल, ठीक है। नेक्स्ट है जो वो है आपका रंग थिएटर। देखिए इसका कंफर्म बिल्कुल तो नहीं है जीपीओ, लेकिन मुझे जहाँ तक जितने भी मैंने नेट पे सर्च किया है तो उस पर मुझे जीपीओ लखनऊ ही लग रहा है, शायद इसका आंसर यही होगा। सिक्सटी फोर का जो आंसर है वो होगा आपका केवल दो, क्योंकि इसमें दो पहला गलत है। पहला देखिए इसमें लिख रहा है राजा टिकैत राय नवाब आसफुद्दौला के अर्थमंत्री थे, ठीक है। तो अर्थमंत्री नहीं थे, अंत अंत अर्थमंत्री जो थे वो झाऊलाल थे, झाऊलाल, ठीक है। जो ये थे ये दीवान थे, नवाब आसफुद्दौला, ये सॉरी राजा टिकैत राय ये दीवान थे वहाँ के, ठीक है। तो मुझे लग रहा है ये पहला गलत है इसका, दो आंसर सही होगा। सिक्सटी फिफ्थ का देखते हैं, ये जो है आपका राष्ट्रीय विमानन विद्यालय उत्तर प्रदेश में, ये फुर्सतगंज में है। सिक्सटी सिक्स का जो आंसर होगा वो बीस होगा, बीस तीन जो लिखेंगे वो बीस बार आएगा। सिक्सटी सेवन का जो आंसर है वो लैपटॉप चार्जर ये है, बाकी सब ये मिलता जुलता है, ये वृत्तचाप, टीवी स्क्रीन, ये सब। सिक्सटी एट का जो आंसर है होगा पति, आंसर बी होगा इसका। सिक्सटी नाइन का जो आंसर है वो ए होगा। दरअसल इसमें सीधे सीधे स्क्वायर है, चार का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, ठीक है। उसी तरह five square, three square, eight square, ninety eight ऐसा आएगा। उस तरह सिक्स सेवन थ्री इनका स्क्वायर करके जोड़ेंगे तो नाइन्टी फोर आएगा, ठीक है। सेवेंटी का जो आंसर होगा वो ट्वेंटी एट होगा। देखिए इसमें जो ये है आपका, ये बारह तो यहीं पे बन गए, ठीक है। उसके बाद तीन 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 ये बन रहे हैं, ठीक है। ये बारह, ये बारह ये हो गए, टोटल हो गए चौबीस। और फिर उसके बाद क्या है, और फिर उसके बाद देखिए इनको मिलाने से ये दो अलग से बन रहे हैं, ठीक है, एक इधर बन रहा एक इधर बन रहा, ठीक है। तो ये जो है आपका दो दो चार ये अलग हो गए, तो बारह बारह चौबीस और चार अट्ठाईस, इस तरह से होगा। सेवेंटी वन का जो आंसर है वो है पुत्र, सी होगा। सेवेंटी टू का जो होगा वो फाइव ट्वेंटी नाइन होगा, क्योंकि इसको जोड़ दीजिए अट्ठारह और सत्रह, ठीक है, और फिर इनका स्क्वायर कर दीजिए तो बारह सौ पच्चीस आ रहा है, ठीक है। उसी तरह से ये उन्नीस और चार को भी जोड़ेंगे तो इक्कीस, और फिर उसका स्क्वायर करेंगे तो फाइव टू नाइन, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, ये एन आर ओ पी इसका सही सही होगा, क्योंकि इसमें हैंड है, हैंड का जो है आपका एस जे एम डब्ल्यू है, इसको जब आप उल्टा करके देखेंगे एच ए एन डी है और एस जेड एम डब्ल्यू, तो जब नंबर लिखेंगे इसका और इसका, तो जब उल्टा करके जोड़ेंगे ट्वेंटी सेवन माइनस करेंगे तो इसका भी निकल जाएगा, मिल्क का भी, ठीक है। ये हो गया सेवेंटी थ्री। सेवेंटी फोर का जो आप आंसर है वो होगा आपका D, one two three four सही है इसका, तो सारे सही हैं। सेवेंटी फाइव का देखते हैं, देखिए जो अभी तक मालाबार हो रहा था वो उसमें इंडिया, अमेरिका और जापान हुआ करते थे, वो ऑस्ट्रेलिया भी आ गया, ठीक है। सेवेंटी सिक्स का है ईगा सुया सुया तो तेक, ये है, इन्होंने जीता है। सेवेंटी सेवन का है जो बोवेल राम कलाउन, ये सेशल्स के राष्ट्रपति निर्वाचित हुए हैं। और थर्टी फर्स्ट अक्टूबर ये जो इसका आंसर है वो अहमदाबाद है। सेवेंटी नाइन का जो आंसर है वो आपका डी होगा, मिला लीजिएगा इसको, ठीक है। एट्टी है, एट्टी का आंसर देखिए, एट्टी में क्या है, अब इसमें पूछ दिया कि अरब देशों में से किसने इसराइल के साथ संबंध सामान्य नहीं किए हैं, तो देखिए इसराइल का मतलब यूएसए हो गया, ठीक है, जो जिस यूएसए से जिसका संबंध अच्छा होता है इसराइल का भी उसी से होता है। तो इसमें मुझे लग रहा है सूडान और कुवैत, सूडान से भी बहुत अच्छे संबंध नहीं है, कुवैत से भी नहीं है, तो मुझे लग रहा है ये ए और डी में से कोई एक आंसर होगा, कंफर्म नहीं है इसमें। तो 81 का 81 जो है वो असत्य पूछा है, तो सर्वप्रथम सूर्योदय इसके मिजोरम राज्य में होता है, ये गलत है क्योंकि अरुणाचल प्रदेश में होता है। इसमें यह है खैबर दर्रा नहीं है, ठीक है, बाकी थालघाट, बोरघाट, पालघाट ये सब साउथ इंडिया में है। फिर 83 का जो आंसर है वो होगा आपका ए सही है, आर गलत है। विकास देखिए इसमें लिख रहा है नगरीकरण औद्योगिकरण का अनुसरण करता है, ये बात तो सही है, ठीक है। विकासशील देशों में नगरीकरण अपने आप में एक आंदोलन है, तो ये मुझे नहीं लग रहा कि आंदोलन ऐसा कुछ नहीं है आंदोलन, तो इसका जो आंसर होगा वो सी होगा। 84 का जो है उसका आंसर बी होगा, मिला लीजिएगा इसको।
One two three four. Eighty five का देखते हैं। एटी फाइव में देखिए ए भी हो सकता है, बी भी हो सकता है। अब ये असर्शन रीजनिंग है तो इसमें सोचने वाले पर डिपेंड करता है क्या सोच रहा है। पश्चिमी देशों के नगरों में पुरुषों की अपेक्षा स्त्रियों की संख्या अधिक पाई जाती है, ये सही है, बिल्कुल सही है। और पश्चिमी देशों में कृषि कार्य नवीन तकनीकों से किए जाते हैं जिसमें पुरुषों की भागीदारी अधिक होती है, ये भी सही है। लेकिन ये इसका आ, मतलब रीज़न है, ये नहीं समझ में आ रहा है मुझे। अब ये समझ लीजिए कि अब गांव में अगर वो चले जाते हैं तो खेती गांव में होती है, तो उस हिसाब से वहाँ पे ऐसा हो जाता है। तो जो भी कह लीजिए, ए और बी दोनों में से कोई एक भी हो सकता है, कोई भी एक होगा। 86 का देखते हैं। 86 का आंसर डी होगा, ये सीधा सीधा मिला हुआ है, ये रिपीटेड क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है। अगर किसी एक को भी पता रहा हो, माता टीला तो बेतवा पे है, कन्फर्म है ये, तो सी का दूसरा अगर मिला दिया तो, सॉरी डी का दूसरा अगर मिला दिया तो आ गया, ठीक है। लेकिन डी का दूसरा और भी है तो उसमें मिला लीजिएगा, नागार्जुन कृष्णा पे है, <clears throat> ये भी है। 87 देखते हैं। 87 का आंसर जो होगा वो होगा आपका ए, सबको पता है अर्जेंटीना, पंपास का मैदान अर्जेंटीना में है और काफ़ी उपजाऊ है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं 88। 88 का जो आंसर है वो होगा आपका सी, क्योंकि पंजाब, देखिए इसमें लिख रहा है पाकिस्तान में बांग्लादेश की तुलना में अधिक नस्ली और जाति विविधता है, तो ये बात तो सही है। पंजाब पंजाबी पाकिस्तान की आधिकारिक भाषा है, जबकि अधिकांश लोग बोलने में उर्दू भाषा का प्रयोग करते हैं, ये भी सही है, पर जो पंजाबी है वो आधिकारिक भाषा नहीं है, ठीक है। 89 जो है, 89 का आंसर जो होगा वो कोयली, पता ही है गुजरात में है, पेट्रोलियम शोधनशाला। 90 का जो होगा वो हैदराबाद है, हैदराबाद कृष्णा नदी पर नहीं है, मूसी पे है शायद। 91 देखते हैं। 91 में लिख रहा है कि गोताखोर को सांस लेने के लिए ऑक्सीजन और हीलियम की ज़रूरत होती है, ठीक है, ये उनके उसमें होता है। जौ के अंकुरित बीजों के किण्वन से बने शराब को क्या बोलते हैं? बियर। ये तो 93 का जो है वो ब्रह्मोस सुपरसोनिक, अभी कुछ दिन पहले इसका परीक्षण हुआ है, नौसेना का प्रारूप है ये अभी जो हुआ है। निम्नलिखित में से कौन सी प्राचीन आदिम पृथ्वी के वायुमंडल में अनुपस्थित थी? इसका आंसर जो होगा वो ऑक्सीजन है, क्योंकि ऑक्सीजन उस समय नहीं था। 95 का जो आंसर होगा वो सिनकोना हाइड्रो, ये काफ़ी फेम अभी चर्चा में था हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन, यूएस ने मांगा था इसके। 96 का जो आंसर है वो है आपका श्वेत वस्त्र काले वस्त्रों की अपेक्षा ठंडे होते हैं, क्योंकि ये जो है वो संपूर्ण प्रकाश को परावर्तित कर देते हैं, ठीक है, ब्लैक बॉडी जो है वो अब्जॉर्ब कर लेता है।
नाइन्टी सेवन का जो आंसर होगा वो सी होगा, ठीक है। ये ब्लीचिंग पाउडर जो है वो आपको ये कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड ये है, और प्लास्टर ऑफ पेरिस ये कैल्शियम सल्फेट हेमिहाइड्रेट को बोलते हैं। अगर ये दो भी पता है तो आप लगा लोगे। 98 का जो है वो आपका ये होगा बी ए डी सी। देखिए पहले तो डायोड ही बना होगा, है ना, तो पहले जो था वो डायोड, उस डायोड के बाद ही ट्रांजिस्टर आया, ट्रांजिस्टर के बाद ही आईसी बना होगा, ठीक है। तो ये तो सीधे सीधे दिख रहा है कि बी ए डी होगा इसमें। 99 का देखते हैं, 99 का आंसर जो होगा वो ए होगा, ठीक है, तीर्थंकर जो हैं इनके। और 100 नंबर पे है आपका, इसका आंसर सी होगा, सूरसेन कौशाम्बी, ये सुमेलित नहीं है। 101 का है वो कालिंजर है, कालिंजर बोलते हैं इसको, शेरशाह सूरी का अंतिम अभियान था कालिंजर। 102 का जो आंसर है वो होगा ए, 4 2 1 3, मिला लीजिएगा इसको। 103 का जो आंसर है वो मुझे मिला नहीं कहीं भी, अगर आपको मिल जाता है तो ज़रूर बताइएगा, ठीक है, कहीं नहीं दिखाई मुझे। 104 का है जो वो है Raja Shiv Prasad, United Indian Patriotic Association, Raja Shiv Prasad इसके संस्थापक थे। 105 नंबर है वो एन जी रंगा है, अखिल भारतीय किसान कांग्रेस के महासचिव के रूप में चुने गए थे, ठीक है। 106 का जो आंसर है वो होगा सी, 2413, ठीक है। 107 का जो आंसर है वो होगा Bombay social reform association, nine zero eight, ये 1908 ये सुमेलित नहीं है इसमें। 108 का जो आंसर है वो है आपका, देखिए इसमें 108 वाले में भी मैं श्योर नहीं था, अगर आपको पता हो तो कमेंट में ज़रूर ज़रूर बताइए। पहला वाला तो सही है क्योंकि ये नमक कानून तोड़ने के लिए उनको सज़ा नहीं दी गई थी, तो गिरफ्तार किया गया था, बाद में छोड़ दिया गया, ठीक है। लेकिन ये दूसरे वाले का नहीं पता मेरे को। मदन मोहन मालवीय, देवदास गांधी और के एम मुंशी को नमक तोड़ने पर सज़ा दी गई थी या नहीं, नेट पे भी नहीं मिला, बुक में भी नहीं है। 109 क्वेश्चन देखते हैं, इसका आंसर जो होगा वो बी होगा। 110 में देखते हैं, 110 का आंसर जो होगा वो होगा आपका केवल एक, क्योंकि राष्ट्रपति जो है वो प्रेसिडेंट में है, लोकसभा प्लस राज्यसभा प्लस विधानसभा ऐसा है, और जो वाइस प्रेसिडेंट है उसमें आप लोकसभा राज्यसभा ही है, ठीक है। तो ये दूसरा जो है वो गलत होगा।
111 देखते हैं, 111 का आंसर सी होगा। नीति आयोग की स्थापना संघीय मंत्रिपरिषद द्वारा पारित एक विशिष्ट प्रस्ताव से हुआ था, ठीक है। 112 का आंसर डी होगा, ये मिला लीजिएगा इसको, 1 4 3 2। 113 का जो आंसर है वो है 1 2 3 3, ये तीनों सही है, ये अभी परिभाषाएं बदल दी गई हैं एमएसएमई की, ठीक है। 114 का जो आंसर है वो होगा जीएसटी, ये टर्मिनोलॉजी आप ध्यान रखिएगा और दूसरे क्वेश्चन में भी रिपीट हो सकता है। राजस्व तटस्थ दर, ये जो होगा वो जीएसटी से संबंधित है। ये भारतीय अर्थव्यवस्था मिश्रित है, जैसे ही आप इकोनॉमी पढ़ना शुरू करते हैं पहले कुछ यही पढ़ते हैं आप, फिर ठीक है। सो 116 का आंसर सी होगा। 117 का आंसर, ये कुसुम एक तिलहनी फसल है, इसका नाम वैज्ञानिक ये है। 117 का जो आंसर है वो ए होगा। और 118 का आंसर है जो कि अभी ग्रेटर नोएडा में स्थापित करेगा यूपी। रोजगार के अवसरों के सृजन के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य का पहला आंकड़ा केंद्र स्थापित किया है ग्रेटर नोएडा में, ठीक है। फिर 119 देखते हैं, 119 का आंसर जो होगा वो बी है। आईएमएफ जो भी क्रेडिट दे, जो भी देता है वो बीओपी को मेंटेन करने के लिए देता है, बैलेंस ऑफ पेमेंट, ठीक है। ये हो गया। अब 120 नंबर जो क्वेश्चन है, 120 नंबर में देखिए वो बहुत कंफ्यूजन लोगों को लगेगा ये। दरअसल मुद्रास्फीति जो है, नाम से कंफ्यूज मत होइए। देखिए देनदार का मतलब ये हो गया कि देने वाला, मतलब दे, जिसने ऋण ले रखा है, ठीक है, ऋणी है जो, तो जो जिसके पास जिसने उधार ले रखा है, पैसा ले रखा है, बैंक से ले रखा है, तो वो फ़ायदे में रहेगा, ठीक है, वो देनदार कहलाता है, ना कि जो पैसा देता है वो देनदार कहलाता है, ठीक है। ये डेप्टर इंग्लिश में इसका जो है वो सही है, डेप्टर मतलब जो पैसा देने वाला है, देगा, ठीक है, तो उसको इन्फ्लेशन से उसको फ़ायदा होता है, क्योंकि जो पैसा है, मनी है, उसकी वैल्यू घट जाती है इन्फ्लेशन के टाइम पे, ठीक है, तो उसको फ़ायदा होता है। तो इस तरह से हमने ये कंप्लीट कर लिया। अगर आपको कोई इसमें कोई आंसर आपको गलत लगता है तो आप ज़रूर उसको कमेंट बॉक्स में बताइए, और जिन क्वेश्चन का आंसर मुझे नहीं मिल पाया है उसके बारे में भी ज़रूर बताइए। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स।